नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल पर दोस्तों मैं अगर आपसे पूछूँ क्या आपने कभी कितली के अकार का घर देखा है क्या आपने कभी कोईन के अकार का घर देखा है तो आपका जबाब होगा नहीं अगर देखे हैं तो क सब्सक्राइब कर लें साथ ही बेल आइकन बटन भी दबा ले ताकि ऐसे ही अमेजिंग वीडियो मिलती रहे दोस्तों अन्वीज्वाल बिल्डिंग के लिस्ट में पंच्वे नमर पर आता है तीपोर्ट का नम यह छोटे से अकार के विल्डिंग है अमेरिका के राजधानी वासिंग्टन डीसी में 1922 में बनाया गया था यह एक कैटली के अकार का घर बनाया गया पहले यह उत्मा फ्रमस नहीं था लेकिन फोटो और वीडियो इंटरनेट पर वायरल हुआ सबसे यह महसूर हो गया साल में हजारों लोग सिर्चु से देखने के लिए आते हैं करण का रिप्लक्शन परता है तो यह उढ़ीजवल हो जाता है इसमें रहने के लिए अलग-अलग अपार्टमेंट है खाने के लिए रेंट है, लहने के लिए स्विर्णी पूल भी है, देखने के लिए हर साल लाखों में लोग आते हैं, दोस्तो अनविज्वाल बील्डिन्ग के लिस्ट में तिसरे नमर पर dancing house का नम आता है दोस्तों इस building को देखने के बाद आपको लगेगा ये दोनों आपस में dance कर रहे हैं जिसमें से एक building को सिधा बनाया गया है और दूसरे building को जुका कर बनाया गया है इस घर की खिर्कियां बाहर से देखने पर तेडी मेडी दिखाई परती है जबकि अंदर से भी देखने पर तेडी मेडी ही दिखाई परती है चार साल लगे हैं इस घर को बनाने में 1912 में काम शुरू हुआ 1996 तक चलता रहा दोस्तों दुनिया के अन्वीजवल बिल्निंग के लिस्ट में दुसरे नमर पर मीटन टी मुजियम का नम आता है मीटन टी मुजियम ये केतली का आकार का बिल्निंग है चेना के फ्यूजन सीटी में बनाया गया है जिसे सन 2000 में बनाना शुरू किया 2002 में बनकर त्यार कर दिया गया ये देखने में एकदम चाय की केतली के समन लगती है समने के तरफ से एक छोटा सा कब भी बनाया गया है इसे सिर्फ डिजाइन के लिए नहीं बलकि इस बिल्डिंग में चैक के अनेको फरकार की भरैटी को रखा गया है हजारों के संख्या में लोग इसे देखने आते हैं अनवीजवल बिल्डिंग के लिस्ट में नमर वन पर आता है कोपर कोईन बिल्डिंग का नम इसे देखने के बाद आप भी चौक गए होंगे इस बिल्डिंग को पैसा कोईन के आकारिम में गोल सेफ दिया गया है इसे देखने पर लगता है कि कोई बरा सा कोईन को खरा कर दिया है ये 33 मंजिला उची इमारत है रात में ये और भी मज़ेदार दिखने लगता है जब इसका लाइट जलता है दोस्तों इस एपीशोर में इतना ही कुछ कहना चाहते हैं कमेंट सुक्स मुता सकते हैं अन तक दिखने के लिए धन्यवाद